सब्सक्राइब करिए HiFi Study चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए।
Hello friends, welcome back HiFi Study changing the way of education. Friends, आज जो मेरा है वो 4th semester में शान्ति शिक्षा की पहली क्लास है, जिसमें आप लोगों को मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कराऊंगा। तो सभी साथी वीडियो को अंत तक जरूर वॉच करेंगे, यहाँ से एक नए क्वेश्चन आपके पेपर में ज़रूर देखने को मिल सकता है। और जैसा कि सबको क्लियर भी हो चुका है कि एग्ज़ाम का टाइम टेबल जो है ना वो आ चुका है, तो सभी साथी वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर वॉच करेंगे, इससे उनको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं क्लास को। पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कहा गया है। तो पहला क्वेश्चन कहा गया है कि शान्ति शिक्षा से क्या अभिप्राय है। शान्ति शिक्षा से क्या अभिप्राय है? तो शान्ति शिक्षा नैतिक विकास के साथ उन मूल्यों और दृष्टिकोण के पोषण पर बल देता है जो प्रकृति और मानव जगत के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए आवश्यक है। यानी शान्ति शिक्षा हमारा उस पर विकास देगा, मानव को और प्रकृति को, यानी मनुष्य को और भगवान के बीच सामंजस्य स्थापित करने के लिए आवश्यक होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, शान्ति शिक्षा का मूल उद्देश्य क्या है? तो शान्ति शिक्षा का मूल उद्देश्य है कि हिंसा का मार्ग चुनने के बजाय शिक्षा का मार्ग चुनने में सशक्त बनाना। ये जो शान्ति शिक्षा है इसका मतलब हिंसा के मार्ग से हटकर शिक्षा का मार्ग चुनना है। क्लियर हो गया ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा कहा गया है। अगला क्वेश्चन कहा गया, शान्ति शिक्षा की आवश्यकता क्यों है? शान्ति शिक्षा की आवश्यकता क्यों है? ठीक है ना। तो हो जाएगा हमारा भाई कि समुदाय में रहने की आवश्यकता हमारी मानवता के लिए बुनियादी आधार है, इसलिए दूसरों के साथ सामंजस्य पूर्वक जीने का कौशल विकसित करना शिक्षा के मूल में निहित है। कहने का मतलब जो हमारा समाज है उस समाज में किस प्रकार की मानवता चाहिए, उस मानवता को सिखाने का कार्य कौन करता है, वो तो शान्ति शिक्षा करती है। ये नहीं कि हर बात पे आपको हिंसा ही करनी है, अरे जी नहीं, आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगला क्वेश्चन कहा गया है कि शांति कौशल से क्या अभिप्राय है? शांति कौशल से क्या अभिप्राय है? तो विद्यार्थियों में ऐसा कौशल या व्यवहार विकसित करना जिससे वह प्रभावी शांति निर्माता बन सके। यानी कि जो विद्यार्थियां हैं उनमें ऐसा कौशल या व्यवहार विकसित करना जो प्रभावी शांति निर्माता बन सके। तो शांति कौशल और शांति शक्ति में, शिक्षा में बेसिकली थोड़ा सा डिफरेंस है, जिसको आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन हमारा हो जाएगा कि उत्तरदायित्व किसे कहते हैं? उत्तरदायित्व किसे कहते हैं? तो काम का बीड़ा उठाने और उसके लीक ढंग से पूरा करने की योग्यता अपने हिंसा के दायित्व का निर्वाह करने को तैयार रहना ही उत्तरदायित्व कहलाता है। लोग कहते नहीं कि ये आपका उत्तरदायित्व बनता है, आप ये कार्य करिए। तो कहने का मतलब आप किसी काम को उठाएं और उस काम को पूरा अंत तक पूरा करें, यही कहलाएगा मेरा उत्तरदायित्व। क्लियर है ना दोस्तों? चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहा गया है कि आलपोर्ट आलपोर्ट के अनुसार व्यक्तित्व क्या है? तो अस्तित्व की प्रकृति, संगठनात्मक, गतनात्मक या इसमें मानव तथा शारीरिक दोनों प्रकार के गुण समाहित रहते हैं। ये कहा था किसने? तो ये आलपोर्ट ने कहा था। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है हमारा, आइजनेक के अनुसार व्यक्तित्व क्या है? अभी तक आलपोर्ट के अनुसार, अब आइजनेक के अनुसार। तो व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहारों एवं विचारों की क्रियाशील बनाता है एवं निर्देशित करता है, उसको निर्देश देता है कि आपको ये काम करना है, ये आपके लिए सूचित होगा। क्लियर है ना? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्यक्तित्व के निर्धारक तत्वों का उल्लेख कीजिए। व्यक्तित्व के निर्धारक तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो व्यक्तित्व के हैं जो बेसिकली वो हमारे दो तत्व हैं, कौन-कौन से? जैविक कारक तथा वातावरणीय कारक। ये प्रमुख दो तत्व होते हैं जो व्यक्तित्व को निर्धारित करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, वातावरण कितने प्रकार का होता है? तो वातावरण दो प्रकार का होता है, आंतरिक वातावरण और बाह्य वातावरण। आंतरिक का मतलब जो अंदर का वातावरण होगा और बाह्य वातावरण का मतलब जो हमारे बाहर का वातावरण होगा। क्लियर है? चलिए ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि आंतरिक वातावरण कौन-कौन से तत्व सम्मिलित हैं? जो अंदर का वातावरण है, आंतरिक वातावरण, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें मिली हुई होती हैं? तो वो हमारे होती हैं भौतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक वातावरण ही जो होता है वो मेरा आंतरिक वातावरण होता है। यानी भौतिक गतिविधियाँ, समाज की बातें, आर्थिक बातें और जो हमारी सांस्कृतिक बातें होती हैं वो आंतरिक वातावरण के अंतर्गत आती हैं। चलिए बेसिकली ये चीज़ें हम लोगों ने सीख लिया है। अगला चीज़ें है मेरी जनसंचार माध्यम क्या है? तो आपको पता है संचार क्या होता है, जैसे रेडियो जो जन तक सूचना पहुंचाए, रेडियो, दूरदर्शन, पत्रिकाएं, समाचार पत्र, इंटरनेट आदि समाचार के माध्यम हैं। जन मतलब आदमियों तक, संचार मतलब खबर, आदमियों तक जो खबर पहुंचाने के माध्यम होते हैं वही होते हैं जनसंचार माध्यम। अगला जो है हमारा वो है सामाजिक अंतःक्रिया के आधार बताइए। तो सामाजिक अंतःक्रिया के आधार निम्नलिखित हैं, सहयोग हो जाएगा, प्रतिस्पर्धा हो जाएगा, संघर्ष हो जाएगा, व्यवस्था हो जाएगा तथा आत्मीकरण, ये प्रमुख होते हैं सामाजिक अंतःक्रिया के आधार। अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि बालक के व्यक्तित्व निर्माण में कौन-कौन से तत्व आवश्यक हैं या सहायक हैं।
प्रेम, सबसे पहली बात आती प्रेम, आई मीन लव। दूसरा मेरा सहयोग, करुणा, उसके बाद मैत्री, फिर है सहिष्णुता आदि के द्वारा बालक के व्यक्तित्व का निर्माण होता है। कहने का मतलब बालक में प्रेम हो दूसरे के प्रति, दूसरा सहयोग करने की भावना हो उसमें, उसके अंदर करुणा हो, दूसरे का दर्द समझ सके, तो ये सब होते हैं बालक के व्यक्तित्व के निर्माण में आवश्यक होने वाले तत्व। अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा, अगला क्वेश्चन वो कह रहा है रचनात्मक सोच क्या है? तो रचनात्मक सोच सकारात्मक विचार एवं क्रियाकलाप को जन्म देती है। क्लियर है ना, ये हो जाएगा हमारा रचनात्मक सोच। अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रभावी संप्रेषण क्या है? आपसी व्यवहार स्वस्थ एवं अच्छा रखने में प्रभावी संप्रेषण अर्थात आनी बात को अच्छे महत्वपूर्ण ढंग से प्रस्तुत करने पर संबंध स्वस्थ एवं विकास की ओर बढ़ते हैं। कहने का मतलब जो आपके आपसी व्यवहार, लोग कहते हैं अगर आपके आपसी व्यवहार अच्छे रहेंगे तो आपका प्रभाव लोगों पर बहुत अच्छा पड़ेगा। तो अच्छा रखने में जो आपसी व्यवहार है, अच्छा रखने की प्रभावी संप्रेषण जो होता है वही मेरा होता है प्रभावी संप्रेषण। क्लियर है ना? अच्छा ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा समस्या समाधान करना क्या है? तो समस्या समाधान करने की कुशलता जीवन की खुशहाल एवं स्वस्थ बनाती। अगर आपके कोई समस्या है तो आप जब तक उसकी समस्या का समाधान नहीं करोगे आपका जीवन जो है वो खुश खुशहाल नहीं हो सकता, आप हमेशा किसी ना किसी टेंशन में जरूर रहोगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है हमारा एक आदर्श शिक्षक में क्या गुण होना चाहिए? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक आदर्श शिक्षक की तुलना माली से की जाती है जो बच्चों में ज्ञान और अच्छे संस्कारों के बीज बोता है। कहने का मतलब जो माली होता है वो क्या करता है, बच्चों में अच्छे जो फूल होते हैं उनको काटता छांटता है, अच्छे से उनकी देख रेख करता है, वही शिक्षक का कार्य होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा शांति के लिए शिक्षा का मूल लक्ष्य क्या है? तो मूल लक्ष्य है हमारा व्यक्तित्व निर्माण, उत्तरदायी नागरिकता का निर्माण। ये शांति के लिए शिक्षा के मूल तत्व माने जाते हैं भाई। अगला क्वेश्चन कह रहा है शांति पर बल क्यों दिया जाता है? तो आपको पता है गांधी जी भी वही जो थे वो शांति को ही अपनाए हुए थे, वो हिंसा नहीं करते थे ना, वो अहिंसा के पुजारी थे। कहा गया कि जिस कार्य को दूसरों को अहित होता है वही हमारा क्या कहलाता है, हिंसा कहलाती है। जिस कार्य से दूसरों का अहित होता है, कहने का मतलब ऐसा कार्य जिससे दूसरों का नुकसान होता है वो हमारी क्या कहलाती है, हिंसा कहलाती है। अगला है मेरा हिंसा के कितने रूप हैं? तो बहुत से रूप हैं, मारपीट, जान से मारना, किसी को मानसिक दुख देना, क्रोध करना, ये सब हिंसा के रूप हैं। ये लोग आप लोग जानते हो, ये सब समाज में अक्सर होता ही रहता है। अगला है मेरा हिंसा के प्रति महात्मा गांधी के क्या विचार हैं? तो किसी व्यक्ति के लिए बुरा सोचना या गलत भाव रखना, यही होता है हमारा हिंसा। महात्मा गांधी जी कहते थे हिंसा मत करो, आप लोग हिंसा मत करिए, ठीक है ना। अगला है हमारा, हिंसा के कितने प्रकार हैं? तो हिंसा के निम्न प्रकार हैं, मौखिक हिंसा, मनोवैज्ञानिक हिंसा, शारीरिक हिंसा, ढांचागत हिंसा, लोकप्रिय हिंसा या अश्लीलता, ये सब होते हैं हिंसा के निम्न प्रकार। अगला क्वेश्चन कहा गया है हमारा कि संवेदना का आशय स्पष्ट कीजिए। तो बेहतर जिंदगी यानी कि मस्त जिंदगी और श्रेष्ठ समाज व परिवार के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है संवेदना। संवेदना यानी दूसरों की संवेदना को खुद महसूस करना, दूसरों की चीज़ों को खुद महसूस करना, वही होता है संवेदना। अगला क्वेश्चन कहा गया है कि मीडिया के कितने प्रकार होते हैं? तो मीडिया के बेसिकली आपके तीन प्रकार होते हैं, लोक संचार माध्यम, जनसंचार माध्यम और मुद्रित माध्यम। ये तीन, जिसको हम लोग प्रिंट माध्यम कहते हैं, जो प्रिंट मार्केट में मिल जाती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन कहा गया, महात्मा गांधी का जन्म कब हुआ? तो ये क्वेश्चन भाई मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर को अठारह सौ उनहत्तर में कठियावाड़ में हुआ। काठियावाड़ कहाँ है? तो ये पोरबंदर का एक स्थान है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन कहा गया, गांधी दर्शन को कितने भागों में बांटा गया है? तो गांधी दर्शन को तीन भागों में बांटा गया है, तत्व, नीति और समान। यानी तत्व, नीति और समान, ये गांधी दर्शन के तीन भाग हो जाएंगे। अगला कहा गया, गांधी जी के अनुसार सत्याग्रह का क्या अर्थ है? तो सत्याग्रह का अर्थ है सत्य का आग्रह। वह सत्य शक्ति है, किंतु चूंकि सत्य आत्मा है इसीलिए वह आत्मशक्ति भी है। आपको हमेशा सत्य के मार्ग पर ही चलना है, ऐसा गांधी जी भी कहते थे और ऐसा आजकल के महापुरुष जो लोग कहते हैं कि सत्य का मार्ग अपनाइए, हमेशा आपकी जीत होगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या कहा गया है। तो बस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आज के ये, जो आपको ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और शान्ति शिक्षा की आज ये मेरी पहली क्लास थी, अब आपको डेली इसी टाइम पर क्लासें मिलती रहेंगी। तो उम्मीद करते हैं आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको समझ में आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। मिलते हैं नए नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।